आदाब नजरीन, मौलाना आजाद नैशनल उर्दो युनिवरसिटी की जानिब से पेश के जाने वाले हमारे इस तालिमी प्रोग्राम में आपका खेर मखदम है आज का सबख B.A. और B.C.O.M. के निसाब से लिया गया है आज का मौजू है तफावल पैदावार पैदावार किसी भी माशियत का नहायती जरूरी फाल है माशी नजरियात के तालिम इल्म की हैसियत से हम को पैदावार के इस्तलाही मानों और दाखलात वा हासलात के दर्मियान बाहमी तालुख का मताला करना चाहिए आप नजरिय पैदावार के मश्मूलात और उसकी मुनासिबत वा मौजूनियत का भी मताला करेंगे एक मतगयर दाखल यानि आमले पैदाईश इन्पुट से पैदाईश के बारे में भी आपको वाकिफ करवाया जाएगा आप मतगयर तनासिबत और मुखतम हासलात के खवानिन का भी मताला करेंगे जिनकी वजाहत के लिए जुमला और मुखतम पैदावारों यानि टोटल आवरीज और मार्जिनल प्रॉडक्स के तसवरात से भी आपको वाकिफ करवाया जाएगा पैदाईश दौलत का मफहूम मीनिंग आफ प्रड़क्शन इस्तमाल के खाबल मक्तलिफ अशिया और खिदमात की तखलीख से पैदाईश यानि प्रड़क्शन से मुराद ली जा सकती है दूसरे अलफाज में पैदाईश से मुराद दाखलाद इंपूर्स मिसाल के तौर पर महनत मशीन काम माल को हासलात यानि आउटपुट में तबदिल कर देना है लेकिन काम माल को सिर्फ मादी शकल वा सूरत या मुझसिम शेय में बदल देना ही पैदाईश नहीं बलके अमल पैदाईश में दाखल और हासल गैरमादी शकल खिदमत या सर्वीस पर भी मुझनी हो सकते हैं खानून और तिब्बी खिदमत की मिसाल लीजिए जहां दाखल और हासल दोनों गैरमादी शकल अक्तियार करते हैं पस पैदाईश से मुराद सिर्फ मादी अशिया की तखलीख ही नहीं बलके माशी सरगर्मियों में मशगूल मुख्तलिफ पेशवाराना खिदमत जैसे वकील, डॉक्टर, आक्टर, हजाम, मौसीखर वगएरा भी इसमें शामिल हैं अमले पैदाईश मुख्तलिफ अलनों शकलें अख्तियार कर सकता है मस्नुआत की तैयारी, तैयारी का शुबा, खाम माल खरीद कर नीम तैयार अशिया यानि समी फिनिश्ट प्राड़क्ट की तखलीख करते हुए पैदाईश में मशगूल है दूसरा आमिल जो इन नामकमल मस्नुआत को खरीद कर तैयार मस्नुआत यानि फिनिश्ट प्राड़क्ट पैदा करता है, वो भी पैदाईश में मशगूल है मस्कुरा मिसालों में अशिया मादी नौईयत रखती हैं शेय की एक मुखाम से दूसरे मुखाम तक नखल पजीरी, खिदमत की पैदाईश यानि प्रड़क्शन आफ सर्वीस है पैदाईश दौलत का मफहूम इस्तिमाल के खाबिल मुखतलिफ अशिया और खिदमात की तखलीक से पैदाईश या प्रड़क्शन मुराद ली जा सकती है दूसरे अलफाज में पैदाईश से मुराद दाखलात, इंपुट्स, मिसाल के तौर पर महनत, मशीन, खाम्माल को हासलात या आउटपुट में तब्दिल कर देना है लेकिन खाम्माल को सिर्फ मादी शकल वसूरत या मुझसिम शेय में बदल देना ही पैदाईश नहीं बलके अमले पैदाईश में दाखल और हासल गहर मादी शकल खिदमात या सर्वीस पर भी मुबनी हो सकते हैं खानून और तिब्बी खिदमात की मिसाल लीजिए जहां दाखल और हासल दोनों गहर मादी शकल रखते हैं पस पैदाईश से मुराद सिर्फ मादी अश्या की तखलीख ही नहीं बलके माशी सरगर्मियों में मशगूल मखतलिफ बेशावराना खिदमात जैसे वकील, डॉक्टर, अक्टर, हजाम, मौसीखार वगरा भी इसमें शामिल हैं अमले पैदाईश मखतलिफ अल्नों शकलें अख्यार कर सकता है मसनुआत की तयारी का शोबा, खाम्माल खरीद कर नीम तयार अश्या, यानि समी फिनिश्ट प्रॉड़क्ट की तखलीख करते हैं पैदाइश में मजगूल हैं दूसरा आमिल जो इन नामकमिल मस्नुवात को खरीद कर तैयार मस्नुवात या फिनिश्ट प्राड़क्ट पैदा करता है वो भी पैदाइश में मजगूल है मस्कुरा मिसालों में अश्या मादी नुवायत रखती है शेय की एक मुखाम से दूसरे मुखाम तक नखल पजीरी खिदमत की पैदाइश प्रड़क्शन आफ सर्विस है एक कोईले का ब्यापारी बज़ाद खुद तो कुछ नहीं करता मगर कोईले को कोईले की कान से मार्केट तक मुंतखिल करता है इसी तरह एक मचेरा मचली को समंदर से मार्केट तक मुंतखिल करता है इनकी सरगर्मियों को भी पैदाइश कहलाती है शेय को मस्तकبل की फरख या सर्फ के लिए महफूस करना भी पैदाइश है इसी तरह थोक कारोबार या होल सेलिंग, चिलर कारोबार, रिटेलिंग और माल को पैक करना भी माशी सरगर्मियों की मिसाले हैं इफादे की तखलीव को पैदाइश के वसी मानों की तारीफ के तौर पर इस्तमाल किया जा सकता है पैदाइश दौलत का नजरिया, theory of production पैदाइश का अमल दाखलात के इस्तमाल से हासलात की तखलीव पर दलालत करता है पैदाइश दौलत का नजरिया मसरा इंजिनेरी मालूमा से शुरू होता है अब सवाल ये है कि अगर महनत, जमीन और दीगर दाखलात जैसे मशीन या खाममाल की किसी गदर मुगदार रखते हैं तो इन दाखलात के जरिये किसी मखसूस शेय की कितनी मुगदार हासल की जा सकती है शुरूआत के तौर पर टेकनोलिजी की हालत को दी हुई परस कर सकते हैं और अपने दीए हुए दाखलात की मुगदार के लिहास से या दर्याद कर सकते हैं कि इन ये इस्तमाल से हासलात यानि पैदावार की कितनी बेश्टरीन मुगदार खाबले हसूल है पैदावार का नजरिया पैदावार के खानी पर मुझमल होता है या दूसरे अलफाज में दाखलात और हासलात के दर्मियान वाहमी रिष्टे की बाबत तैमीमात जनरलाइजेशन से तालुख रखता है इसलिए दाखलात और हासलात के दर्मियान मादी रिष्टों की अमूमी वजाहत नजरिया पैदाईश के मौजू बहस या सब्जेक्ट मैडर की शकल अख्तियार कर लेता है दाखलात इनपूर से मुराद आमले पैदाईश में error की जाने वाली वो तमाम चीजें हैं जिन से मादी अशिया या खिदमात तयार की जाती हैं कुछ दाखलात मैशियत के चंद दीगर पैदा कुनूंदों की हाल हाल में तयार की गई अशिया और खिदमात पर मुस्तमल होते हैं, जिने हम दर्मियानी दाखलात यानि इंटरमीडियट इंपुट्स कहते हैं, जमीन, महनत, असल और तंजीन, यानि लान, लेबर, कैपिटल and organization ऐसे दाखलात हैं जो अब्तदाई दाखलात यानि प्राइमरी इंपुट्स कहलाते हैं, अब्तदाई दाखलात को आमलीन पैदाईश यानि factors of productions भी कहते हैं, किसी बड़ाई, कारपेंटर की मिसाल लीजिए, जो कुर्सियां बनाता है, कुर्सियों की तैयारी या पैदा पैदाईश में इस्तमाल की जाने वाली चीज़ें जैसे लकडी, कील, जाल, पालिश, दर्म्यानी दाखलात हैं, जबके बड़ाई की महनत, कारखाने की जगा, आलात वा आवजार और कुर्सियों की तैयारी की शुरुआत यानि इनिशेटिव इप्तदाई दाखलात की मि किया जाता है, उसे तफावले पैदाईश या प्रड़क्शन फंक्शन कहते हैं, तफावले पैदाईश दाखलात और हासलात की मगदारों के दर्मियान तफावली रिष्टे यानि फंक्शनल रिलेशन्शिप को जाहर करता है, या किसी पैदाईश अकाई के मादी दाखल और मादी हासलात के दर्मियान तफाली रिश्टे को बैन करता है गोया तफावल पैदाईश इस बात की सराहत करता है कि दी हूई टेकनोलोजी और दाखलात की मघदारों का इस्थमौल करकि कोई पैदाईशी फिर्म वक्त की फियाकाई पर किसी शेय की कितनी बेश्टेरीन मादी मुगदार पैदा कर सकता है तफावल पैदाइश कई शकलों जैसे जदवल या टेबल ग्राफिक लकीर खौस के अलावा अलजिबरा की मसावाद पर भी मुझतमल होता है और इसकी हर शकल को दूसरी शकल में तब्दिल किया जा सकता है क्योंकि ये तमाम शकलें मस्कुरा मजहर फिनामिना के बयान के मुझतलिफ अंदाज है तफावल पैदाइश की अलजिबराई तरीखे से तश्रीक के लिए हम मिसाल के तौर पर ये फ़स करते हैं कि सोने की कांकिनी करने वाली कोई फिर्म असल यानि के और महनत अल पर मुस्तमल सिर्फ दो ही दाखलात इस्तमाल करती है तो आम तरीखे के लिहास से इस फिर्म के तफावल पैदाइश की अलजिबराई मसावात हो गई Q is equal to F of KL जहां Q से वक्त की फी अकाई पर सोने की मुध़ार पैदाईश और K से वक्त की फी अकाई पर असल का इस्तमाल और L से वक्त की फी अकाई पर महनत का इस्तमाल मुराद है मसकुरा तफावल पैदाईश तजवीज या खियास के तौर पर बयान करता है कि के असल और अल महनत की दी हुई मगदार से सोने की बेश्टरीन मगदार यानि क्यों पैदा की जा सकती है हम दूसरी मिसाल से भी तफावल पैदाईश पर गोर कर सकते हैं फर्स कीजिए कि कोई फर्म जो लकडी के मेजों की पैदावार कर रही है उसका तफावल पैदाईश मेजों की बेश्टरीन तादाद पर मुश्टमल होगा जिन को इनकी तैयारी के लिए दरकार दिये गए मखतलिफ दाखलाद जैसे लकडी, वारनिश, महनत की मुदद, मश से गोर करना चाहिए क्योंकि तफावल पैदाईश मक्सूस वक्त की मुदद में दाखलाद के बहाओ, यानि फ्लो अफ इन्पुट्स के नतीजे में हासल होने वाले हासलाद के बहाओ, यानि फ्लो अफ आउटपुट को जाहर करता है, दूसरा है, टेकनोलिजी के दरजे क एतबार से किसी पैदाईशी अकाई के तफावल पैदाईश का तायून होता है, जब टेकनोलिजी में तरखी होती है, तो तफावल पैदाईश भी तबदील हो जाता है, इसके नतीजे में दिये वे दाखलाद से ज्यादा मुदार में पैदावार हासल होती है, या दिये اور متغیر داخلات یعنی fixed and variable inputs. عملِ پیدائش کے تجزیعے کے لیے معین اور متغیر داخلات کی حیثیت سے ان کی زمرہ بندی اہمیت کی حامل ہے. معین متغیرہ fixed variable کی تعریف کے مطابق یہ ایک ایسا عامل ہے جس کی مقدار کو حاصلات کی مطلوبہ مقدار میں تبدیلی کے نتیجے میں فوری تبدیل نہیں کیا جا سکتا. تجزیعاتی سہولتوں کی خاطر ہمیں یہ صورت حاصل دی گئی ہے کہ نہ اس لیے کہ کوئی بھی متغیر کلیتن ہمیشہ کے لیے معین ہوتا ہے فیکٹری کی عمارت، مشینری، اصل خائم اور انتظامیہ معین داخلات کی ایسی مثالیں ہیں جن میں فوری طور پر کمی پیشی نہیں کی جا سکتی. متغیر داخل, variable input. دوسری طرف متغیر داخلات سے مراد ایسے داخلات ہیں جن کی مقدار کو حاصلات کی مطلوبہ مقدار میں تبدیلی کے ساتھ جوابی طور پر اس کے ساتھ ہی تبدیلی کیا جا سکتا ہے. بے مہارت محنت، خام مال اور نیم یا ادنا محارت پر مبنی محنت متغیر داخلات کی تبدیلی کے ساتھ جوابی طور پر اس کے ساتھ ہی تبدیلی کیا جا سکتا ہے. بے مہارت محنت، خام مال اور نیم ادنا محارت پر مبنی محنت متغیر داخلات کی مثالیں ہیں. खलील मυτद और तवील मुदद the short run and long run period जिस तरह मोयन और मतगयर दाफलाद के फर्ख के तसवर से हम वाकिफ हो चुके हैं इसी तरह खलील मुदद और तवील मुदद के फर्ख के तसवर से भी वाकिफ़् ज्रूरी है खलील मुदद शॉर्ट रन से मुराद ऐसी मुदद है जिसमें एक या चंद आमलीने पैदाइश मौईन है इस लिहास से खलील मुदद में हासलात में तबदीली, मतगयर दाखलात के इस्तमाल में तबदीली का नतीजा है मिसाल के तौर पर अगर कोई पैदाईश यकाई खलील मुदद में पैदावार में वस्त चाहती है तो इसका मतलब यह है कि फर्म प्लांट के साइस और आलात वावजार की मुदार में तबदीली लाए लाए बगर मजदूरों यानि लेबर से ज्यादा वक्त तक काम लेते पैदावार में उस्त पैदा कर सकती है इसी तरह अगर खलील मुदद में पैदावार में तक्विफ करना हो तो कुछ खास मजदूर को काम से बेदखल या अलहदा किया जा सकता है लेकिन मुएन आमलीन पैदाईश जैसे फैक्टरी की अमारत और मशीनों वगरा को फौरी तोर से पर अलहदा नहीं किया जा सकता है तवील मुदद या लॉंग रन की तारिफ इस तरह बयान की गई है कि इस मुदद में तमाम दाखलात को मतगयर आमलीन की तरह समझा जाता है तवील मुदद में पैदावार में कुछ इस अंदाज से तबदिलियां लाई जा सकती ह जो पैदा कुनंदां के लिए बहुत ज्यादा मुराफ़ बख्ष हों। मिसाल के तौर पर खलील मुदत में पैदा कुनंदा मौजुदा प्लांट से फी दिन सिर्फ ज्यादा घंटों तक काम लेते हुए पैदावार में वुस्त पैदा करने के खाबिल हो सकता है। जिसके लिए वो कारिंदों को खातकार से ज्यादा काम ओवर टाइम ज्यादा शरा से मौफज़ा अदा करता है। लेकिन तौिल मुदत में पैदावार में इजावार करने के लिए जायत पैदावारी गुदाश की मशीन नस्भ की जा सकती है। जो ज्यादा किफायत बख्ष तरीखा और इस तरह फिर काम के आम दिनों की तरह हालात नॉर्मल हो जाते हैं पैदाइश के नजरिये में खलील मुद्दत और तवील मुद्दत की तफरीख बहुत ज्यादा एहमियत की हामिल है क्योंकि यह तसवर हमें फर्दन फर्दन खलील मुद्दत तफावले पैदाइश और तवील मुद्दत तफावले पैदाइश यानि शॉर्ट रन प्रड़क्शन फंक्शन और लॉंग रन प्रड़क्शन फंक्शन से मतारिफ कराता है खलिल मुद्दती तफावले पैदाइश, मतगयर आमलिन और हासलात के तफावले रिष्टे यानि फंक्शनल रिलेशन्शिप को बियान करता है जिसको खानूने मतगयर तफावले पैदाइश में नई और जदीद मशीनों से पैमाना पैदावार इन स्केल अफ प्रड़क्शन बढ़ा दिया जाता है तो फिर्म को कुछ किफायत यानि एकॉनमीज हासल होने लगती है तबील मुद्धी तफावले पैदाइश पैमाना पैदावार और हासलात ये तफावले रिष्टे की वजाहत करता है मतगयर तनासबात के खानून का बेयान यानि स्टेटमेंट आफ लौ अफ वेरिबल पॉक्रिशन्स मतगयर तनासबात का खानून इस वक्त अमल पजिर होता है जब मौयन और मतगयर दाखलात के दिरमें तगयर वाके होता है इस खानून के मताबिक दीगर आमली या दाखलात की मगदार बर्करार रखते हुए जब किसी मतगयर दाखिल आमले पैदाईश के मगदार मसावी मेजान के साथ बढ़ा दी जाती है तो जुमला पैदावार बढ़ती है लेकिन एक नुक्ते के बाद घटी हुई शरह से बढ़ती है इस खानून को दूसरी तरह से यूं भी बयान किया जा सकता है कि मौईन आमलें की मगदारें बरकरार रखते हुए जब किसी मतगयर आमल की ज्यादा से ज्यादा अकाईयां इस्तमाल की जाती है तो हम ऐसे नुक्ते पर पहुंच जाते हैं जिसके आगे मुखतum पैदावार यानि ओधूर्डा और आवसत पैदावार यानि अवरिज प्रॉड़िक्ट और बलाखर जिमला पैदावार टोल प्रॉड़िक्ट घटी जाती है जुम्ला औसत और मुख्टतम पैदावार यानि टोटल आबरेज और मार्जिनल प्राड़क्ट खानून मुतग्यर दनासबत का तज्जिया करने के पहले तालिब इल्म को जुम्ला औसत और मुख्टतम पैदावार के तसवरात पर फामले वूर हासल होना चाहिए एक मिसाल के जरिए इन तसवरात की तश्रीख की जा रही है कि एक किसान चार हेक्टर जमीन पर एक ट्रैक्टर और मजदूरों की बदलती हुई तादाद के साथ गेहूं की कास कर रहा है हम गेहूं की पैदावार की सथक का मादी अकाईयों में तज्जिया करेंगे जद्वल में चार हेक्टर जमीन पर गेहूं की पैदावार टनों में जद्वल में आप देख सकते हैं कि इस चार हेक्टर खता जमीन पर मजदूरों की मख्तलिफ तादाद के साथ जमला पैदावार कैसे तब्दिल होती है जैसे जैसे मजदूरों की तादात में इजाफा होता जाता है जुमला पैदावार बढ़ती जाती है यहां तक के छे मजदूरों के इस्तमाल से बेश्चरिम सता 66 टन तक पहुंच जाती है और साथवा मजदूर जुमला पैदावार में कोई इजाफा नहीं करता इसके बावजूद अगर हम आटवे मजदूर को काम पर लगाने के लिए इसार करते हैं तो जुम्ला पैदावार घटकर 64 तन हो जाती है चद्वल में आप दी गई मालूमात शकल के जरीए वाज़े की गई है O-X के महवर पर मजदूरों की तादाद O-Y के महवर पर गेहूं की जुम्ला पैदावार को पेश किया गया है मजदूरों की मختलिफ तादाद के जरीए इनकी सता पैदावार को खौस में पेश किया गया है खौस में दिये गए नुखाद से मुंसलिक एदाद मजदूरों की मुखतलिफ तादाद के जरीए महसला सता पैदावार की नुमाइंदिगी की जाती है शकल में 10.1 के नुखते से मुराद ये है कि एक मजदूर के जरीए 10 तंगे हों पैदा किया गया इसी तरह 24.2 के नुखते से मुराद दो मजदूर के इस्तमाल से 24 तंगे हों पैदा किया गया वगयरा जद्वल से हम औरसत पैदावार यानि आवरिज प्रॉडेक्ट और मुखततम पैदावार यानि मार्जिनल प्रॉडेक्ट के बारे में मालूमात हासल कर सकते हैं जिन्हें जद्वल में पेश किया गया है और जिसकी तश्रीश शकल के जरिए दी गई हैं जद्वल चार हेक्टर जमीन पर गेहूं की जुम्ला औसत और मुखततम पैदावार जद्वल में काम पर लगाए गए मजदूरों की तादाद, जमीन, मजदूर तनासब, जुम्ला पैदावार, और औसत पैदावार, और मुखततम पैदावार यहने number of laborers employed, land labor ratio, total output, average product and marginal product पर मुस्तमल है जद्वल में कालम नमबर दो, जमीन मजदूर तनासब, लिएने land labor ratio बता रहा है चार हेक्टर पर मुस्तमल जमीन कारगवा मुईन आमिल और काम पर लगाए गए मजदूरों की तादाद, जो बढ़ती रहती है मजदूरों की मख्तलिक सतों पर जमीन मजदूर तनासब हासिल करने के लिए हम चार हेक्टर जमीन को काम पर लगाए गए मख्तलिक सतों की मजदूरों की तादाद से तक्सीम करते हैं कालम नमबर तीन को कालम नमबर एक से तक्सीम करने से आउसत पैदावार हासिल हो सकती है मुखतम पैदावार हासिल करने के लिए X मजदूरों की पैदा करदा जमला मगदार को X प्लिस वन मजदूरों की जमला पैदावार से तफरीख करते हैं जहां X मजदूरों से मुराद एक, दो, तीन, चार ता साथ है जद्वल के औसत और मुखतम पैदावार के एदाद को जमीन मजदूर तनासुप यानि लैंड लेबर रिशियो और काम पर लगाए गए मजदूरों की तादाद के साथ शकल में दिखाया गया है O X के महवर पर काम लगाए गए मजदूरों की तादाद और O Y के महवर पर गिहों की औसत और मुखतम पैदावार तनों में का तकमीना किया गया है OX के महवर से नीचे के खतर पर लगाए गए मज़़ूरों से तालुख रखने के वाले जमीन मज़़ूर तनास्वाथ यानि लैंड लेबर रिशियोस दिये गए हैं और आवसद Πेदावार खौस यानि एवरि़्ज परड़क्ट करब के जरी जरी काम पर लगाए गए मज़़ूरों की तादाद और आवसद्पीदावार को दिखाया गया है और मुखत्वत्वत्वत्वत्वत्वत्वत्वत्वत्वत्वत्वत्वत्वत्वत्वत्वत्वत्वत्वत्वत्वत्वत्वत्वत्वत्वत्वत्वत्वत्वत्वत्वत्वत्वत्वत्वत्वत्वत्वत्वत्वत्वत्वत्वत्वत्वत्वत्वत्वत्वत्वत्वत् तो तम पैदावार 13 के मसावी हो जाती है और इसके बाद औसत पैदावार घटना शुरू होती है या ये बात भी खाबिल खोर है कि जब हम मबदा से दूर हो जाते हैं तो जमीन मजदू तनासुप यानि लैंड लेबर रोशियो घटता जाता है पैदाश दौलत के तीन मरहल की आसानी से शनाफ कर सकते हैं शकल पर गौर कीजिए जिसमें पैदाश के तीन मरहले दिखाए गए हैं हम जम्ला पैदावार खोस यानि टोटल प्राड़क कर्व से शुरू करते हैं इस खोस पर नुखता ए तक जब दाखलात की ज्यादा मुगदार पर लगाई जाती है तो जम्ला पैदावार बढ़ती हुई शरह से बढ़ती है नुखता A से नुखता B तक जम्ला पैदावार में इजाफे का रुजान जारी है लेकिन इस इजाफे में घटी हुई शरह से बढ़ने का रुजान से नुखता B से नुखता C तक पैदावार तेजी से घटी है न आवसत पैदावार बढ़ती रहती है, यहां तक कि नुखता E पर वेश्टरिंच सता पर पहुंच जाती है, जहां मुखतम पैदावार यानि मारजिनल प्राड़क्ट और आवसत पैदावार मसावी हैं, इसके बाद आगे चल कर यह घर्टी जाती है और जब पैदावार आती है, तो यह भी सिफर हो जाती है, मस्कुरा बहस की बुनियाद पर पैदावार के तीन मरहुलों को इस तरह बयान किया जा सकता है, पहला मरहला, मतगयर दाखल को नुखता D की बाएं जानिब से इस्तमाल करने के तालुख करने से तालुख रखता है, जहां आवसत पैदावार सिफर हो जाती है, तीसरा मरहला, मतगयर दाखल को नुखता E की दाएं जानिब से इस्तमाल करने से तालुख रखता है, जहां मतगयर दाखल, दाखल के मकतदम पैदावार मुन्फी है, जुम्ला पैदावार और मकतदम पैदावार और आवसत पैदावार की ब इस्तरीन नुखते पर घटी शरा से पहुंचती है और इसके बाद घटी रहती है अजीज तलबा और तालबाद आज के प्रोग्राम में बस इतना ही अगले प्रोग्राम में आपसे फिर मुलाखत होगी तब तक के लिए आदा हुआ है झाल झाल